तो चले आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लावा के लॉंच हो चुके एक सूपर लो बजट स्मार्टफोन के बारे में जो की बेजिकले एक एंड्रोइड गो स्मार्टफोन है एंड लावा का इस नया स्मार्टफोन Z सीरीज में एक एडिशन है देखा जाए तो लावा के Z सीरीज में अल्रेडी पहले भी पांच फोन लाउंच हो चुके थे जो की थे लावा 60, लावा 70, लावा 80, लावा 90 और लावा 91 भी थोड़े इस महने पहले ही लाउंच हो चुका था है कि इसमें फिर भी 18.9 एस्पेक्ट रिशो दियाया गया है मार्के स्टेंडर्ड के वज़े से अन इसमें शार्प क्लिक फीचर भी इंक्लूट किया गया है जो की कंपनी क्लेम करती है कि वाल-Capturing images, minute-minute details भी capture हो सकेंगे अन इसके अलवा येस, ये स्मार्टफोन में भी 3000 mAh की बैटरी दी गई है तो ये तो ये हाइलाइक्स लावा Z61 के बारे में तो चले हम आगे बढ़ते हैं डीटेल में बात करते हैं ये स्मार्टफोन के बारे में बढ़ उसके पहले, friends, if you have not subscribed to my channel, please hit the subscribe button, press the bell icon and stay tuned for the latest videos. And जो friends जिनने अल्रड़ी मेरी चानल को subscribe किया है, I hope you enjoy this video, इन आशा है कि आप सब ये वीडियो एन तक देखें. तो चले, हम आगे बढ़ते हैं बात करते हैं लावा Z61 के features and specifications के बारे में. तो सबसे पहले, अगर हम screen को देखें तो ये, इसका screen standardized screen है, जिसमें 5.45 इंच का screen दिया गया है, with high resolution display and इसका screen resolution है 720 pixels into 1440 pixels and इसके अलबा जैसे कि मैंने पहले भी बता है, इसमें 18.9 का expect ratio दिया गया है and इसके अलबा इसमें screen protection के लिए 2.5D Corning Gorilla Glass भी use किया गया है. तो ये तो बात थी screen and display के बारे में, अगर हम प्रोसेसर के बारे में बात करेंगे, तो ये smartphone में 1.5GHz का quad-core प्रोसेसर दिया गया है, with Mediatek MT6739WA का chipset and इसके अलब RAM and internal storage के बारे में बात करें, तो ये इस ये smartphone के 2 different variants है, जो कि है 1GB RAM वाला and 2GB RAM वाला and internal storage के मामले में देखा ज 2GB RAM variant launch हो चुका है, but 2GB RAM variant next month से यानि कि August से available रहेगा, तो चले बागे बढ़ते हैं, OS के बारे में बात करते हैं, तो yes, definitely a smartphone will run on latest Android 8.1, but yes, Android Go version है, यानि कि इसमें सारे lighter versions के apps अच्छे से support करेंगे, अब आगे बात करते हैं, बात करते हैं, बात करते हैं, optics के बारे में, तो yes, लावा Z61 में सिंगल camera setup दिया गया है, यानि कि इसका primary camera है, 8MP का एन इसमें LED flash भी दिया गया है, और इसमें autofocus भी included है, अगर हम फ्रंट camera के बार में बात करते हैं, तो लावा Z61 का selfie camera भी 5MP का है, उसमें भी LED flash इंक्लूट किया गया है, और साथ में ये smartphone में, of course, normal beautification features के साथ bookeh effect को भी include किया गया है, और जैसे कि मैंने पहले भी बता है, कि smart phone में sharp click feature भी include किया गया है, जो कि एक scenery images के minute details भी capture कर सकेगा, तो खेर ये तो थी camera के बार में बात, बटाब बात करते हैं, तो ये इसका battery impressive है, जो कि है 3000 mAh का, और इसके अलवा, ये smartphone दो different colors में available रहेगा, जो ये smartphone dual sim भी support करेंगा, अगर हम लोग battery के बार में और भी detail में बात करें, तो company claim भी करता है, कि ये battery को एक बार charge करने से, आपका ये smartphone 1.5 days तर चलेगा, क्योंकि इसके साथ सा company कहती है, कि ये battery AI technology से supported है, यानि कि जो app ज्यादा time टक active नहीं हुआ है, फिर भी कहीना कि आपके window म पर open है, इस पर कोई recently काम नहीं किया है, तो जो भी untouched applications है, उसको वो shut down कर देगी, जचल अब बात करते है, connectivity and sensors के बारे में, तो yes, definitely a smartphone 4G voice over LTE support करेगा, उसके अवला इसमें Wi-Fi, Bluetooth version 4.1 दिया गया है, GPS है, और इसमें micro USB port भी दिया गया है, and इसमें micro USB port भी दिया गया है, and sensors के टो खेश देगें तो थे features and specifications Lava Z61 के बारे में, अब प्राइसिंग को लेके बात करे तो जैसे कि मैंने पहली भी बताया कि एक low budget smartphone है, तो इसका प्राइस इंडिया में set किया गया, at 5750 rupees, it is almost under 6000 rupees, yes, pricing wise, your smartphone एक भी बजट स्मार्फोन है, but functionality wise, your smartphone एक भी बजट बज़टा प्र ना तो एकदम इंप्रेसिव लग रहा है, 3000 mAh बैटरी ओके, but 1GB RAM, seriously, because 1GB RAM एक बहुत बड़ा question mark डालता है, because definitely, आज़कल applications भी इतने हैवी हो चुके है, because 1GB RAM कही न कहीं न कहीं है, यह को support ही नहीं करते हैं, इसके वज़े से phone काफी हद तक लाग भी हो सकता है, but definitely, Lava ने कहा भी है, कि next month से उसका 2GB RAM variant भी launch होने वाला है, but let's wait and watch किया यह same price range में launch होता है कि नहीं, because अगर वो smartphone 2GB RAM वाला same price range में launch होता है, तो definitely कहिना कहीं आप यह option consider कर सकते हो, but I still doubt on this phone, तो friends, एती बात Lava Z61 के बारे में, and अगर आप सब को यह मेरा वीडियो पसंद आया हो, please like किज़े, share किज़े and please don't forget to subscribe to my channel TechChini. Thank you for watching.